नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है प्रदीप चौहन और आप देख रहे हैं मेरा चैनल खवर हाट बात समझनी है तो पूरी सुननी होगे और उसके लिए अगर आपने अब तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजे दोस्तों ये 16, 17, 18 सितंबर 2023 ये डेट्स याद रखना है ये डेट्स कई सालों तक इस देश के राजनीतिक इतियास में बहुत महत्वे रखने वाली है अब आप कहेंगे कि ऐसा क्या हो रहा है इन तीन डेट्स में कि इस देश का इतियास इने याद रखेगा जी हाँ तीन चीजें बहुत महत्वपून होने वाली है इस डेट्स में और इसलिए ये डेट्स तीनों डेट्स टै करेंगी कि इस देश की दशा और दिशाराजनीतिकी किस तरफ जाएगी खास करके अगर आप नजर 2024 पर रखते हैं तो 2024 का पूरा खाका इन तीन डेट्स में आपको खिचता नजर आएगा ये 16, 17, 18 सितंबर 2023 क्यों इतने महत्वपून होने वाले हैं पहले इसी पर बात करते हैं देखें सबसे पहले आपको ये ध्यान में रखना होगा कि अगर 2024 में कुछ राजनीतिक बदलाओ या कुछ राजनीतिक उतल पुतल इस देश में होती है तो उसका सारे का सारा जिमा यह यूँ कहें कि सबसे बड़ा जिमा एक पार्टी पहर है और वो पार्टी है Congress Indian National Congress क्योंकि Principal Opposition Party वह है और अकेली पार्टी वह है जो पूरे देश में BJP के सामने खड़ी है अब इस पार्टी की इस Grand Old Party की सबसे बड़ी Think Tank या सबसे बड़ी कारेकारे नी जिसको कहते हैं Congress Working Committee, CWC उसकी बैठक कई सालों बाद दिल्ली से बाहर होकर हैदराबाद में हो रही है जी हां अकसर दिल्ली में ये CWC की मीटिंगे हो अकरती थी तीन चार घंटे की लेकिन पहली बार ऐसा हो रहा है कि मल्ली कारजुन खड़के नए अध्यक्ष जो बने हैं गैर गांधी अध्यक्ष बने हैं उनकी पहली जो CWC की टीम की बैठक है वो हैदराबाद में आयुज कॉंग्रेस के नेता सरदार पटेल ने भारत गनराज्य का हिस्सा बनाया था उसी हैदराबाद में जिस राज्य की राजधानी है उसका नाम है तिलंगाना और इस तिलंगाना राज्य को बनाने का श्रे भी जाता है कॉंग्रेस को खास करके सोनिया गांधी को जिनों ने य तिलंगाना में कॉंग्रेस कभी शासन में नहीं आपाई लेकिन इस बार कॉंग्रेस को लग रहा है कि जो उन्होंने तिलंगाना के लोगों को तोफ़ा दिया था उसका अब उसके एवज में लोगों में ये एक भावना है कि कॉंग्रेस को इस बार सत्ता में बिठाया जाए और उस सत्ता की सुगंद कॉंग्रेस को मिल चुकी है इसलिए कॉंग्रेस के लिए ये दो दिन बहुत महतोपूर है तीसरी बात ये CWC नहीं है बलके मेगा टीम कहा जा रहा है जिसमें 84 सदसी हैं, 84 सदसी हैं मलीकारजुन खड़गे की इस टीम में जिसमें 49 regular member है, 32 permanent invite members है और 13 special invite है इसके अलावा अगर इस पूरे CWC में आप नजर दोड़ाएं तो youth और experience और mid का बहुत जबर्दस combination है इसमें आपको जहां सोनिया गांदी, मलीकारजुन खड़गे जैसे experience आदमी मिलते हैं तो वहीं पर इसी CWC में आपको गोरव गोगोई और कई नए चेहरे जो है इसका हिस्सा इस बार बने है साथ ही पहली बार ऐसा हुआ है कि CWC में 15 महिला चेहरे हैं यानि कि महिला, युवा, बुज़र्ग सब का combination इस इतनी बड़ी टीम में है और इतना ही नहीं कि ये टीम यहां मिलेगी तो सही उसके अलावा जो एक मेगा रैली कल शाम को हैदराबाद के पास होगी वो भी Congress का अब तक का सबसे बड़ा मेगा इवन्ट आप कह सकते हैं रैली के हिसाब से भारत जोड़ो यातरा अलग चीज थी, वो एक लंबा प्रोसेस था एक रैली के हिसाब से मेगा रैली ये अब तक की महा रैली आपको इसको Congress की कह सकते हैं कि आज तक आपने कभी बहुत सालों से नहीं देखा होगा जहां एक ही मंच पर ब्राष्ट्य अधक्ष मलीकार जुन खड़के भी होगे, सोन्या गांधी भी होगी, राहुल गांधी भी होगी, प्रियंका गांधी भी होगी, सभी मुख्यमंत्री जो है कॉंग्रेस के चारों वो भी होंगे, और सभी बड़े चेहरे, जित्ते भी आपको कॉंग्रेस में बड़े चेहरे, सब के सब आपको एक मंच पर दिखाई देंगे. ये बड़ी आतेहासिक बैठक इसलिए है कि पांच राज्यों में असेम्मली चुनाव होने हैं, उसके कुछ बाद, कुछ महीनों बाद, लोग सबाद चुनाव होने हैं. ये लुटफ बाद बड़ी चुनावन प्रश्च अटोड़ी चिर साथ बाद, बीज नवाद, ब्रेच श्रॉट बाद में इस बाद, जबिज अवाद, पिक बड़ प्सक्रण का प्सक्राद, आतुट अबस्टूटव कमच बाद, श्यूट ये ज्टे हैं, अबस्टब मे एक साल से आप देख रहे हैं लगातार कॉंग्रेस पार्टी इस देश की सडकों पर है, गलियों में है, ऐसे मुद्दे उठा रही है, ऐसे मुद्दों पर चर्चा कर रही है, जिन मुद्दों को आजकल विमर्श में, समवाद में स्थान नहीं मिलता, पिछले नौ साल से वो मुद्दे अपना स्थान ढून रहे थे, लौट अव यू है अग्ड़ाइब को आजकल विमर्श को पर्चा कर रहे हैं, इसके बाद आपको नई कॉंग्रेस देखने को मिल सकती है, जी हाँ, मैं नई कॉंग्रेस क्यों कह रहा हूँ, वो इसलिए कह रहा हूँ कि जिसे मैं पहले का कि पहली बार एक तो कॉंग्रेस का सारा पूरा बड़ा लिडर्शिप एक साथ एक जगा पर दिखाई दे रहा है, उसके अलावा बैठक और रैली के अलावा ये भी तैह हुआ है कि जितने सांसद है वो तो दिल्ली लोट आएंगे, लेकिन बाकी जितने भी नेता है, वो सुमवार को मंडे को तिलंगाना की सभी 119 विधान सभा सीटों पर जाकर डोर टू दोर कैंपेइन करेंगे, कारिकरताओं से मिलेंगे, यानि कि कॉंग्रेस ये तैक करना चाहती है कि कि किसी भी हाल में अब तिलंगाना को नहीं छोड़ना है, मद्य परदेश, परनाटक चुनाओ से कह रहा हूँ कि तलंगाना से कॉंग्रेस के लिए अचंबित करने वाले नतीजे निकल सकते हैं, अब उसका असर भी दिखने लगा है, इसलिए ये इतना बड़ा मेगा इवेंट किया जा रहा है, पहली बार तो ये कि तलंगाना में पहली बार कॉंग आंधर परदेश में भी देखने को मिलेगा, आंधर परदेश में भी कॉंग्रेस का जो मनोबल है वो बहुत मजबूत हो जाएगा और दो हजार चौविस के नजरिये से अगर आप राजिस्थान, मद्यपरदेश, च्छतिसगर, तलंगाना और मिजोरम, ये पांचों पारण उसका ये है, या दूसरा वज़ाई ये है कि तलंगाना में तो कॉंग्रेस यहां से चुनाव रन भेदी की शुरुआत करेगी, करेगी, साथ ही आप ये भी मान के चलिए, कि इसे ऑफिशल ही आप दो हजार चौविस के लिए कॉंग्रेस के रन की रन भेदी कह सकते है, हैदराबाद से दो हजार चौविस की जंग की ऑफिशल शुरुआत कॉंग्रेस करने वाली है, क्योंकि इसके बाद इतना बड़ा जमावड़ा कॉंग्रेस लेडर्स का एक साथ और कहीं आपको देखने को नहीं मिलेगा, ये दो हजार चौविस के लिए ये भी तैय है तीसरा कारण, इसी CWC में, इसी हैदराबाद में ये तैय करना है कॉंग्रेस को और इस पे फाइनल करना है कि किस राज्ये में इंडिया गटबंदन के साथ जब हम गटबंदन में जाएंगे तो किस राज्ये में हम किस पार्टी के लिए कितनी शील्ट छोड़ सकते हैं य जो थोड़ा सा कन्फ्यूजन है उसको दूर करना बहुत जरूरी है तो ये चीज भी वहाँ से तैह होगी कि दरसल कॉंग्रेस तैह करेगी कि हमें कितना जुकना है यानि पीट जुकानी है इतना भी न जुके कि दूसरी पार्टी आपकी पीट पे चड़के आगे बढ़ और आप पीछे रहे जाएं कॉंग्रेस इस से बचना चाहती हालनकि कॉंग्रेस ही चाह रही थी कि इन पांच राज्यों के विधान सवा चुनाओ के बाद सीट शेरिंग पे बात हो लेकिन इंडिया ब्लॉक की जो बाकी गड़वन के जो सही होगी है वो चाह रहे है कि अक होगी और अगर होगी तो किस वक्त होगी और किन किन राज्यों से होकर गुजरेगी क्योंकि हर राज्य की लिडर्शिप वहाँ होगी सब की बात सुनी जाएगी तो जिन जिन राज्यों से संभावित होगा भारत जोड़ो यातरा का जाना उन राज्यों से होकर ये भारत चुड़ो यातरा होगी की नहीं होगी और होगी तो किस वक्त होगी क्या इन विदान सवा चुनाओं के बाद और लोग सवा के चुनाओं के बीच होगी या फिर इनी विदान सवा चुनाओं के दौरान होगी एक खबर और जो निकल के आई है वो ये निकल के आई है कि जो मह चुनावी राज्यों ने खास करके 36 गर्ड राजिस्थान मद्यप्रदेश तिलंगाना तीनों चारो राज्यों ने कहा है कि यहां पर जब तक चुनाव नहीं होते तब तक गठ बंदन की रैली ना की जाए उसकी साफ बजा है कि यह जो विधान सवा चुनाव है यह लोकल दो पर बीजेपी अभी बैक फूट पर है कांगरिस फ्रांट फूट पर है और यहां तैलंगाना में बीरस बीजेपी दोनों बैक फूट पर है अगर यहां पर इंडिया कटबंदन की रैली कर ली जाएगी तो वो रैली में issues high national issues इसलिए इन चारो राज्यों ने मना किया है कि हमारे यहां पर फिलाल जब तक विधान सभा चुनाव नहीं होते तब तक गटबंदन की कोई रैली इंडिया की कोई रैली ना हो इसलिए मध्यप्रदेश की रैली भी कैंसल हुई है और पांच वाल लेकिन सबसे एहम जो इन त कलना है खासकर के दो दिनों के मंतन से कि कॉंग्रेस लोग सबस्वा चुनाव में धरसल कुल मिलाके कितनी सीटों पर चुनाव लड़ना चाहती है और कॉंग्रेस अपने लिए क्या संभाव नहीं देख रही है जो कॉंग्रेस के सूत्र बता रहे हैं उनके हिसाब से तिवन 200 से लेके 220 के बीच उनका मुकाबला सीधा BJP से होगा या BJP के सहयोगियों से होगा तो ऐसे में कॉंग्रेस को लग रहा है कि अगर उसका आंकड़ा डेड़ सो से 160-165 के बीच कहीं रहता है जीत का आंकड़ा तो वो बहुत बढ़िया आंकड़ा कॉंग्रेस मान रह या और उसमें भी ये जो भी पांच राज्ये चुनाओ होने हैं इनमें 82 लोग सबा सीटे हैं पिछली बार कॉंग्रेस ने सिरफ 9 सीटें जीती हैं इनमें कॉंग्रेस चाह रही है और खास करके इंडिया के जो बाकी गड़वंदन के साथ ही हैं वो भी चाहते हैं कि इन र राजियों में 36 गड़ मध्य परदेश राजिस्थान तलंगाना इन राजियों में अगर 40 सीट कॉंग्रेस जीत जाती है तो फिर आप उसमें जोड़ लीजे कि करनाटक की सीट को जोड़ लीजे उसमें आप कुछ महराष्ट्र की जोड़ लीजे साउथ से केरला की बंदन की जो है तमिल नडू और बिहार उसको जोड़ लीजे कुछ दो चार दो तीन सीट जितनी भी आप उत्तर प्रदेश की जोड़ लीजे फिर आप पंजाब आईए हरियान आईए हिमाचल आईए उत्तरखंड आईए दिल्ली आईए जब इन सब को जोड़ के अगर मिनिमम भी जोड़ के चलिए तो भी कॉंग्रेस का अकड़ा डेड़ सो से एक सो साथ के मीच आराम से पहुँच जाता है और कॉंग्रेस इसी रंडनीती पे काम करना चाहती है और इसी चीज को लेकर इस बैठक में चीजों को फाइनल करना है तो ये कुछ चीजे हैं जो उ बहुत एहम रोल इतियास में अदा करने वाली है अपना रोल क्योंकि अगर इन तारीखों में कॉंग्रेस की रंडनीती में कुछ कमजोरी रही तो 2024 में यही सत्ता फिर से जो है आपको रिपीट होती नजर आईगी और उसके बाद इस देश में जो शंकाएं व्यक्त की जा कि संविधान बदला जा सकता है कई चीजें हो सकती है तो उसके लिए तैयार रहना पड़ेगा और अगर कॉंग्रेस ने इन दो दिनों में अपनी जो रंडनीती है उसको टाइट कर दिया उसको पुरी तरह से सील कर दिया तो उसके बाद यह भी हो सकता है कि यह निजाम ज पर जो भी हो सकता पर देख बानीत कर देख बानीत कि पुरी तरह से लूंगाट कर लिए अरुन कर दिया है तो सब्सक्राइब तो तो जो यह भी हो ए Mitt इन दो यह ऑね उसके लिख एका लूंगा हो पूंगा इना में अजूंग क्वार्ट इन लिए जूना इकर बाद कर दि सुनर रादर देटार जा रही है और देश को तोड़ने का काम किया जा रहा है और आज पूरे देश के हमारे सभी लीडर्स तैलेंगाना में आ रहे हैं यहां बैटकर सारी विचार मिमश होगा आगे किस चुनाओ की किस तरह से रणनीती होगी मैं हाल ही मद्रप्रदेश से आ और आज एक ऐसा महल बना हुआ है चाहे वो मद्रप्रदेश हो चाहे वो चरतीजगड़ हो राजस्थान हो और तेलेंगाना हो चाहे मीजोराम हो कि इस सरकार से लोग ओप चुके हैं इस सरकार का असली चेहरा देख चुके हैं एक बहुत बड़ा बदलाव चाहिए और उस इसलिए मैं कहरा हूँ कि 18 सितंबर वो दिन है जिस दिन संसत का स्पेशल सत्र शुरू होने वाला है जी हाँ स्पेशल सत्र अब सरकार ने कहने को तो कई एजेंडे बता दी हैं चोटे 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 लेकिन अभी भी बैक डॉर से कहीं न कहीं सब को शक यही है कि ये सब हा इस चीज तो होने वाली है इसलिए इसकी शुरुआत होगी 18 सितंबर को तो इसलिए मुझे लगता ही 18 सितंबर का दिन भी 18 सितंबर 2023 का दिन भी भारत के इतिहास में खास करके राजनितिक इतिहास में एक स्पेशल मुकाम हासिल करने वाला है स्पेशल दरजा हासिल करने व आप या भविशे अभी हम भविशे कहते हैं आने वाली जनेरेशन के इतियास का हिस्सा बनने वाले हैं लेकिन इसी बीच आपको मालूम है कि तीन दिन से जो चौदा एंकर्स का बाइकॉट क्या है इंडिया ब्लॉक ने उसको लेके जिस तरह की छट पठात बीजेपी और ग इशकार किया जाएगा उसको लेके बहुत खvaluesी मची रही है लेकिन उस में एक नाम ऐसा है जो मुझे लगता है कि वो शायद हो सकता है बाकी का मैं कहने सकता है लेकिन एक नाम की मुझे भी आशंगा है वो है एनाई जी ह जैसी बीजेपी को कोई मुद्दा मिलता है चाहे वो सनातन धरम का हो चाहे कुछ और हो विदिन 15-20 मिनट के अंदर अंदर पूरे देश के बीजेपी नेताओं के बयान आपको मेडिया सोशल मेडिया सब पे दिखने लगते हैं उसकी वजा सिर्फ यही है लेकिन जब विपक का नाम भी इस एजेंसी ने गायब कर दिया इस तरह से बयानों को जो है वो विपक्ष के रिलीज करती है इसलिए हो सकता है कि इस एजेंसी को बाइकॉट किया जाए बाकी नामों का मुझे नहीं मालुम की कौन-कौन नाम होने वाले हैं चर्चा में बहुत सारे नाम है ले भी देखने वाली बात होगी बाकी नजरें तो सौम बार को स्पेशल सेशन पर ही तब तक के लिए आप प्रदीप चौहन को दीजिए इजादत नमस्कार